हेलो फ्रेंड्स, मैं अपने चैनल sf_classes में मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2021 के जो एग्ज़ाम 17 फरवरी से सोनू शुरू होने वाले हैं, मैं क्लास 10th के लिए खासकर 40 objective क्वेश्चन लाया हूँ, जो आप लोग को टेस्ट के रूप में देना है। जिस क्वेश्चन का आप लोग का आंसर याद होगा उसे अपना कमेंट बॉक्स में लिखना है, और मैं जितना क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिएगा मैं उसका आप लोग को रिप्लाई में पूरा नंबर जितना आप लोग सही दिए होंगे उसको मैं दूंगा। आप लोग कितना परीक्षा की तैयारी किए हैं ताकि इसे पता चल जाएगा कितना नंबर आप लोग सही कर रहे हैं और कितना गलत। आप लोग इस चैनल के माध्यम से हर सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज टेस्ट दूंगा रोज़, और आप लोग का आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती हो तो सब्सक्राइब न करके लाइक और शेयर जरूर करना दोस्तों। क्वेश्चन नंबर वन है, परावर्तक सतह की सूक्ष्मदर्शीय संरचना यदि समरूप न हो तो कैसा परिवर्तन होगा? इसमें दोस्तों आप लोग का चार ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन है नियमित, दूसरा है विस्तृत, और तीसरा है नियमित, चौथा है परिवर्तन ही नहीं होगा। जिसमें जो आपका आंसर सही लगेगा उसे अपना कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। क्वेश्चन नंबर दो है, विस्तृत परावर्तन में परावर्तन के नियमों का पालन ऑप्शन ए है होता है, नहीं होता है, कभी होता है, कभी नहीं होता है, और डी है परिवर्तन ही नहीं होता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है, क्या समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब को पर्दे पर उतार सकते हैं? ऑप्शन ए है हाँ, बी है नहीं, सी है निश्चित तौर पर कहना कठिन है, और डी है परिस्थितियों पर निर्भर करेगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार है, नेत्र के किस दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है? इसमें दोस्तों आपका चार ऑप्शन दिया गया है, जरा दृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, और डी है दृष्टि विस्मय। इसमें दोस्तों आपका जो आंसर होगा अपना कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, आँख व्यवहार करता है। ऑप्शन ए है अवतल दर्पण की तरह, बी है उत्तल लेंस की तरह, सी है समतल दर्पण की तरह, डी है अवतल लेंस की तरह। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः है, कैमरे की किस तरह नेत्र में प्रवेश करते प्रकाश के परिणाम को नियंत्रित करता है? ए है कार्निया, बी है लेंस, सी है पुतली, और डी है आयरिस। आपका जो आंसर सही होगा उसे कमेंट बॉक्स में नंबर वाइज देकर ऑप्शन लिख देना है। क्वेश्चन नंबर सात है, सेल परिपथ को ऊर्जा प्रदान करता है, प्रति एकांक आवेश के लिए उपलब्ध ऊर्जा के परिणाम को कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है विद्युत वाहक बल, बी है विभवांतर, सी है विद्युत स्थितिज ऊर्जा और डी है केवल विद्युत ऊर्जा। अब क्वेश्चन नंबर आठ है आप लोगों का, कार्बन की प्रतिरोधकता की कोटि होती है। ऑप्शन ए है आठ इनवर्स टेन इनवर्स आठ, टेन इनवर्स सिक्स और सी है टेन इनवर्स फोर और डी है टेन इनवर्स टू। आप लोग क्वेश्चन नंबर नाइन है, टू ओम तथा थ्री ओम के प्रतिरोधों के संयोजक से प्राप्त हो सकने वाले प्रतिरोध होंगे। ऑप्शन ए है फाइव तथा वन ओम, बी है फाइव तथा सिक्स बाई फाइव ओम और सी है वन ओम तथा six by four five ohm और डी है इनमें से कोई नहीं। और क्वेश्चन नंबर आप लोग का अगला है नेक्स्ट दस नंबर, दस नंबर आप लोग का आंसर क्वेश्चन है दोस्तों कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में एक धारावाही एल्युमिनियम का छड़ रखा हो तो उस पर लगते बल की दिशा को किस नियम की सहायता से बदला जा बतला सकते हैं? ए है मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम, बी है फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम, सी है फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम और डी है इनमें से किसी से नहीं। आप लोग का जो आंसर सही लगेगा उसे कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, विद्युत मोटर की शक्ति को बढ़ाने का सरल उपाय क्या है? ऑप्शन दोस्तों ए है नाल चुंबक को प्रबल रखना, बी है आर्मेचर में लपेटे की संख्या बढ़ाना, सी है बड़ी धारा प्रवाहित करना और डी है तीनों उपाय एक साथ करना। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह है, विद्युत चुंबकीय प्रेरणा में उत्पन्न धारा की दिशा किस नियम से बतलाई जा सकती है? इसमें दोस्तों आप लोग का चार ऑप्शन दिया गया है, मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम, बी है फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम और सी है फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम और डी है इनमें से कोई नहीं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह है, ताप शक्ति विद्युत संयंत्र में आर्मेचर को घूर्णित करने का काम कौन करता है? ऑप्शन ए है वाष्प, बी है संपीड़ित गर्म हवा और सी है ए तथा बी दोनों, डी है कोई नहीं।
अब चलते क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह है, प्रतिक्रिया H two plus C L two two H C L है। ऑप्शन ए है संयोजक प्रतिक्रिया, बी है ऑक्सीकरण प्रक्रिया और सी है अवकरण और डी है इनमें से सभी। यह कौन सी प्रतिक्रिया है? ऑप्शन जिसमें दिया गया है उसको आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, फेरस सल्फेट के घोल से लोहा को कौन धातु विस्थापित करेगा? ऑप्शन ए है एस एन, बी है सी यू, बी है सी यू और सी है जेड एन और डी है ए जी। अब क्वेश्चन नंबर सोलह है, कैल्शियम कार्बोनेट को कहते हैं। ऑप्शन ए है चौक, बी है चूना पत्थर, सी है संगमरमर और डी है इनमें से सभी। अब क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह है, अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का उपयोग होता है? ऑप्शन आप लोग चार दिया गया है। ऑप्शन ए है एंटीबायोटिक, बी है एंटासिड और सी है एनाल्जेसिक और डी है एंटीसेप्टिक। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित में कौन क्षारक है? ऑप्शन ए है जेड एन ओ, बी है एस ए टू, सी है सी ओ टू और डी है एन ए टू। अब कल चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, यदि आपके परिवार का कोई सदस्य अत्यधिक भोजन करने के कारण अम्लता से पीड़ित है तो आप कौन सा उपचार सुलझाएंगे? ऑप्शन ए है नींबू का रस, बी है सिरका, सी है बेकिंग सोडे का विलयन और डी है धोवन सोडा का विलयन। इसमें दोस्तों जो आपका आंसर सही लगेगा उसे अपना कमेंट बॉक्स में डालना है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बीस है, उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण कहलाते हैं। ऑप्शन ए है अपमार्जक, बी है साबुन, सी है प्लास्टिक और डी है रबड़। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हेमाटाइट किस धातु का अयस्क है? ऑप्शन ए है सोडियम, बी है कैल्शियम, सी है एल्युमिनियम और डी है फेरस। क्वेश्चन नंबर बाईस है, धातुओं को जोड़ने में प्रयुक्त गैस है। ऑप्शन ए है एथेन, बी है मेथेन, सी है एथाइन और डी है एथिलीन। क्वेश्चन नंबर तेईस है, उपधातु है। ऑप्शन ए है ए यू, बी है ए जी, सी है पी टी और डी है जी ई। अब लोग का क्वेश्चन नंबर चौबीस है, ओले ओलेइक और स्टीयरिक और पामिटिक अम्ल है। ए है न्यूक्लिक अम्ल, बी है एमिनो अम्ल, सी है वसीय अम्ल और डी है इनमें से कोई नहीं। अब दोस्तों आप लोग का जो आंसर याद होगा उसे अपना कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्नलिखित में मीथेन किसका उदाहरण है? ऑप्शन ए है संतृप्त हाइड्रोकार्बन का, बी है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का, सी है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन का, डी है अकार्बनिक यौगिक का। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है। इनमें से ऑप्शन ए है छः सहसंयोजक आबंध है, बी है सात सहसंयोजक आबंध है, सी है आठ सहसंयोजक आबंध है, डी है नौ सहसंयोजक आबंध है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, टायलिन परिवर्तित करता है। ऑप्शन ए है वसा को वसा अम्ल में, बी है मंड को शर्करा में, सी है प्रोटीन को अमीनो अम्ल में और डी है प्रोटीन को पेप्टोन में। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, आवासीय अवयवीय अवयवीय श्वसन कोशिका को किस भाग में होता है? जो अवायवीय श्वसन है कोशिका के किस भाग में होता है? ऑप्शन ए है माइटोकॉन्ड्रिया, बी है कोशिका द्रव्य, सी है हरित लवक, डी है कोशिका झिल्ली। आप लोग का क्वेश्चन नंबर उन्नीस उनतीस है, पराग नलिका का बीज बीजांड की ओर वृद्धि करना किस प्रकार का अनुवर्तन है? ऑप्शन ए है एंजाइम, बी है रसायन, सी है प्लाज्मा और डी है रसायन अनुवर्तन। क्वेश्चन नंबर तीस है, अंकुरित हुए बीजों की वृद्धि के अग्रभाग पर उत्पन्न होता है। ऑप्शन ए है एब्सिसिक, बी है ऑक्सिन्स, सी है फ्लोरिजेंस, डी है इनमें से कोई नहीं। एक क्वेश्चन नंबर इकतीस है, क्वेश्चन नंबर इकतीस है, फूल में पौधे के नर भाग का क्या नाम है? ऑप्शन ए है अग्रभाग, बी है अंडाशय, सी है पुंकेसर, डी है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, विकासीय दृष्टि से हमारी समानता किससे अधिक है? ऑप्शन ए है चीन के विद्यार्थी, बी है चिंपैंजी, सी है मकड़ी, डी है जीवाणु। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, उभयलिंगी जंतु कौन नहीं है? ऑप्शन ए है केचुआ, बी है कृमि, सी है हाइड्रा, डी है मछली। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, पुष्प के केंद्र में अवस्थित मादा जननांग कौन है? ऑप्शन ए है स्त्रीकेसर, बी है पुंकेसर, सी है परागकण और डी है परागकोश। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, निम्नलिखित में कौन एक आहार श्रृंखला बनाते हैं? ऑप्शन ए है घास, मछली, मेढक, बी है शैवाल, घास तथा ग्रासहोपर, सी है घास, बकरी तथा मनुष्य, डी है गेहूं, आम तथा मनुष्य। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, क्योटो प्रोटोकॉल किस गैस के उत्सर्जन के स्तर में कमी लाने के लक्षण से बनाया गया था? ऑप्शन ए है ओजोन, बी है कार्बन डाइऑक्साइड, सी है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और डी है सल्फर डाइऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, यकृत से निम्न में से कौन सा रस निकलता है? यकृत से ऑप्शन ए है लाल रस, बी है जठर रस, सी है पित्त रस और डी है आंत्र रस। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, श्वसन की प्रक्रिया में खाद्य पदार्थ का क्या होता है? ऑप्शन ए है संश्लेषण, बी है दहन, सी है विघटन, डी है परिवर्तन। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, अनुमस्तिष्क किस लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन ए है संतुलन के लिए, बी है स्मरण के लिए, सी है दृष्टि के लिए, डी है तर्क शक्ति के लिए। क्वेश्चन नंबर चालीस है, समजात अंगों के उदाहरण है। ऑप्शन ए है हमारा हाथ तथा कुत्ते के अग्रपाद, बी है हमारे दांत तथा हाथी के दांत, सी है आलू एवं घास के फुस्तारी और डी है उपरोक्त में से सभी।